तो जय जोहार संगवारी हो, हमारे चैनल में आप मन के बहुत बहुत स्वागत है। तो आज हरे 8 मई 2020 और बात करबो छत्तीसगढ़ के सभी बड़ी खबरों के बारे में। तो वीडियो में अंत तक बने रहो दोस्तों और चैनल ला सब्सक्राइब कर लो ताकि आप मन ला छत्तीसगढ़ की लेटेस्ट जानकारी मिल सके। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो छत्तीसगढ़ में हादसा, लॉकडाउन में रायगढ़ के पेपर मिल में जहरीली गैस का रिसाव, सात मजदूर हुए बेहोश, तीन की हालत गंभीर, मिल मालिक ने घटना छिपाई, एफआईआर दर्ज। पुसौर स्थित शक्ति पेपर मिल में देर शाम हुआ था हादसा, मजदूरों की हालत बिगड़ी तो अगले दिन चला पता। लॉकडाउन में बंद पड़ी मिल में सफाई के लिए पहुंचे थे मजदूर, रिसाइकल टैंक में हुआ गैस का रिसाव। तो खबर को विस्तार से देखते हैं दोस्तों। तो रायगढ़, छत्तीसगढ़ के रायगढ़ स्थित एक पेपर मिल में बुधवार शाम जहरीली गैस का रिसाव हो गया। इसकी चपेट में आकर सात मजदूर बेहोश हो गए। हादसे की सूचना पर सभी मजदूरों को स्थानीय जिला अस्पताल में भर्ती कराया गया। बने रहिए दोस्तों। तो इनमें से तीन मजदूरों की हालत गंभीर देखे देख उन्हें गुरुवार को पटवारी और रेड क्रॉस के लोगों के साथ रायपुर रेफर कराया है। वहीं मिल को सील कर दिया गया है दोस्तों। पुसौर क्षेत्र के तेतला गांव में आरडी गुप्ता की शक्ति पेपर मिल लॉकडाउन के कारण बंद पड़ी थी। इसी मिल में सफाई के लिए कर्मचारी बुधवार को पहुंचे थे। बताया जा रहा है कि पेपर रिसाइकल चैम्बर की सफाई के दौरान बुधवार शाम करीब साढ़े चार बजे जहरीली गैस का रिसाव हो गया। इसमें चैम्बर और पास में काम कर रहे मजदूरों की तबीयत बिगड़ गई। इनमें से दो अचेत होकर गिर पड़े, जबकि कुछ तब उल्टियां करने लगे। तो हमारे साथ बने रहिए दोस्तों। तो अगली बड़ी खबर है दोस्तों, नशे के लिए क्रूरता। मुंगेली में शराब के लिए रुपये नहीं दिए तो युवक ने टंगे से मां का सिर धड़ से अलग कर दिया, बहन पर कई वार किए। कोतवाली क्षेत्र के राम गोपाल तिवारी वार्ड की घटना, बहन की हालत गंभीर। युवक को नौकरी करने और कमाने के लिए टोकते थे परिजन, आरोपी गिरफ्तार। मुंगेली छत्तीसगढ़ के मुंगे खबरें विस्तार से हैं दोस्तों। मुंगेली छत्तीसगढ़ के मुंगेली में गुरुवार सुबह शराब के लिए रुपये नहीं देने पर एक युवक ने टंगे वार कर अपनी मां की हत्या कर दी। बचाने आई छोटी बहन पर भी कई वार किए, उसको अस्पताल में भर्ती कराया गया है, जहां हालत गंभीर बनी हुई है। सूचना मिलने पर पुल-, पहुंची पुलिस ने आरोपी को गिरफ्तार कर लिया है। वह नशे की हालत में टंगिया लहराते हुए बाहर घूम रहा था। घटना कोतवाली क्षेत्र की है। जानकारी के मुताबिक रामगोपाल तिवारी वार्ड निवासी सुनील उर्फ सोनू यादव कोई काम नहीं करता है। वह शराब पीने और जुआ खेलने का आदी है। दुकानें खुल-, खुलने के बाद वह गुरुवार सुबह अपनी मां सुनीता यादव से शराब के लिए रुपये मांग रहा था। इस पर मां ने मना कर दिया और नसीहत दी कि कुछ कमाते नहीं हो, काम किया करो, तीन तीन बहनें हैं, उनके लिए भी करना है। छत्तीस तो अगली बड़ी खबर है दोस्तों, छत्तीसगढ़ लॉकडाउन में राहत, व्यावसायिक बिजली पर तीन माह डिमांड चार्ज नहीं, फिर छः माह की किस्त में एक प्रतिशत डिलेड पेमेंट सरचार्ज से करना होगा भुगतान। तो लॉकडाउन के कारण उद्योगों की मांग को देखते हुए मुख्यमंत्री बघेल ने लिया फैसला। तीन मई तक बिल तारीख वाले घरेलू बिजली उपभोक्ताओं का उपभोक्ताओं पर इकतीस मई तक अधिभार नहीं। तो खबर को विस्तार से देखते हैं दोस्तों। तो रायपुर, कोरोना संक्रमण के कारण लगे लॉकडाउन के दौरान छत्तीसगढ़ सरकार ने घरेलू और व्यावसायिक उपभोक्ताओं को बिजली बिल में राहत दी है। राज्य सरकार ने व्यावसायिक बिजली उपभोक्ताओं के लिए तीन माह का डिमांड चार्ज स्थगित करने का फैसला किया है। इसके बाद उपभोक्ताओं को छह किस्त में भुगतान करना होगा। हालांकि इस पर डिलेड पेमेंट पेमेंट सरचार्ज को एक दशमलव पाँच से घटाकर एक फीस एक फीसदी कर दिया है। दरअसल लॉकडाउन के दौरान व्यवसाय नहीं होने के कारण उद्योग लगातार बिजली की डिमांड चार्ज को माफ करने की मांग कर रहे थे। इसे देखते हुए मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने प्रदेश के घरेलू, व्यावसायिक, कृषि आधारित उद्योग समेत अन्य औद्योगिक उपभोक्ताओं के हित में गुरुवार को कई फैसले लिए। इस पर छत्तीसगढ़ राज्य विद्युत नियामक आयोग भी सहमति जताई। तो अगली बड़ी खबर है दोस्तों, छत्तीसगढ़ लॉकडाउन फेज थ्री का पांचवा दिन, हर हफ्ते तय होंगे रेड, ग्रीन और ऑरेंज जोन के लिए जिले। रायपुर अभी रेड जोन में ही, अब संक्रमित महिला के साथ बच्चे नहीं जा सकेंगे अस्पताल। अब सरकार नए केस मिलने और संक्रमितों की संख्या के आधार पर तय करेगी जोन कैटेगरी। रायपुर के रेड जोन से हटाने को लेकर अभी केंद्र सरकार से कोई निर्देश नहीं मिले हैं। रायपुर खबर विस्तार से है दोस्तों। रायपुर अब हफ्ते जिलों के रेड अब हफ्तों में जिलों के रेड, ग्रीन या ऑरेंज जोन को लेकर सूची तैयार की जाएगी। नए केस मिलने और संक्रमितों की स्वस्थ होने के आधार पर निर्धारण किया जाएगा। इसी आधार पर व्यावसायिक, व्यापारिक और अन्य गतिविधियां शुरू करने या सख्ती का निर्णय लिया जा सकेगा। वहीं additional chief secretary A C S Subrat Sahu ने बताया कि रायपुर को भी रेड जोन से निकलने के संबंध में केंद्र सरकार से कोई निर्देश नहीं मिला है। तो thanks FoR Watching दोस्तों। वीडियो।